हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज इस वीडियो में मैं बात करूंगा realme Narzo 60 के बारे में। ये फोन जो है एक नए डिजाइन के साथ आता है। इसमें आपको फ्लैट एजेस देखने के लिए मिलते हैं और ओवरऑल थोड़ा फ्लैट डिजाइन है। मेरे पास यहाँ पर इस फोन का एक कॉस्मिक ब्लैक वाला वेरिएंट है जो कि ग्लोसी डिजाइन के साथ आता है बैक में, लेकिन इस फोन का एक मार्स ऑरेंज कलर भी आता है जो कि एक्चुअली vegan leather पैक के साथ आएगा। अगर आप फिजिकल ओवरव्यू देखेंगे फोन का तो ऊपर की तरफ यहाँ पर कोई अलग से स्पीकर नहीं दिया गया आपको, जिसका मतलब है कि इस फोन में आपको सिर्फ एक सिंगल स्पीकर मिलता है, लेकिन एक माइक आपको मिल जाता है, तो सेकेंडरी नॉइस कैंसिलेशन माइक आपको मिल जाएगा। राइट साइड पर वॉल्यूम कीज और पावर कीज आपको मिल जाएंगी। नीचे अगर आप देखेंगे तो primary speaker, type C port, primary microphone के साथ आपको ईयरफोन जैक भी दे रखा है और लेफ्ट साइड में आपको सिम ट्रे मिल जाती है जो कि हाइब्रिड सिम स्लॉट वाली है। वैसे बता दूं ये एक 5G smartphone है और दोनों सिम्स में ये फोन 5G support करता है, उसकी बात आगे इस वीडियो में करेंगे। तो अभी अगर मैं डिस्प्ले की बात करूं तो ये फोन जो है वो 6.43 इंचेस के सैमसंग सुपर AMOLED Display के साथ आता है। 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, 120 हर्ट्ज का टच सैंपलिंग रेट है जो कि गेम्स के अंदर 180 हर्ट्ज का हो जाता है। पीक ब्राइटनेस यहाँ पर आपको 1000 निट्स का मिल जाएगा और ओवरऑल डिस्प्ले की क्वालिटी मुझे यहाँ पर अच्छी लगी है। और बहुत सारे ब्रांड्स में आपने देखा है कि AMOLED Display के साथ भी आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं मिलता। इस फोन में ऐसी प्रॉब्लम नहीं है, आपको ऑप्टिकल वाला इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिल जाएगा जो कि अच्छे से काम भी कर रहा है। उसी के साथ फेस अनलॉक का भी सपोर्ट है, वो भी आप इस फोन में यूज कर सकते हैं। और यहाँ पर इस फोन का एक साउंड का सैंपल भी सुना देता हूँ। इसका जो सिंगल स्पीकर है उसकी लाउडनेस मुझे थोड़ी सी कम लगी। वैसे इसमें भी आपको डोल्बी एटमॉस का सपोर्ट मिल जाता है और इसमें आपको ये 200% वॉल्यूम वाला फीचर आपको मिल जाता है। मतलब जब आप 100% वॉल्यूम पे हैं उसके बाद भी अगर आप वॉल्यूम को इंक्रीज करते हैं तो अल्ट्रा वॉल्यूम बूस्ट मोड जो है वो इनेबल हो जाता है, जिससे वॉल्यूम जो है थोड़ी और बढ़ जाती है। परफॉर्मेंस की बात करूं तो डे टू डे लाइफ में जितना मैंने इस फोन को अभी तक यूज किया है अच्छा परफॉर्म करता है, कोई लैग्स वगैरह आपको नहीं मिलते हैं। लेकिन गेमिंग की अगर मैं बात करूं तो वहां पर मुझे परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं लगा है। इस फोन में आपको डायमेंसिटी 6020 5G processor मिलता है। BGMI मैंने इस फोन पर ट्राई किया, मैक्सिमम 40 FPS तक आप प्ले कर पाते हैं। अगर आप जायरो प्लेयर हैं तो इसमें जायरो में थोड़ा डिले आपको मिलता है, तो उतना अच्छे से आप जायरो इसमें यूज नहीं कर पाएंगे। और ओवरऑल परफॉर्मेंस आप यहाँ पर गेमिंग की देख सकते हैं। मैंने कुछ टाइम इसके ऊपर BGMI try किया, 40 FPS के हिसाब से ठीक ठाक परफॉर्मेंस आपको इसमें मिल जाती है, लेकिन मेरे हिसाब से गेमिंग स्पेसिफिक इसको मैं बेस्ट डिवाइस नहीं बोलना चाहूंगा। परफॉर्मेंस का और आइडिया देने के लिए यहाँ पर मैं आपको गीकबेंच का स्कोर दिखा देता हूँ। उसी के साथ मैंने सीपीयू थ्रोटलिंग टेस्ट भी इसके ऊपर परफॉर्म किया, उसकी परफॉर्मेंस इसमें काफी अच्छी मिली मुझे, बिल्कुल भी थ्रोटल ये फोन नहीं होता है।
और ओवरऑल एवरेज परफॉर्मेंस जो है वो 93% की आपको मिली है। और कैमरास की बात करूंगा उससे पहले कुछ और इंपॉर्टेंट चीजों की बात कर लेता हूं। इसमें आपको पांच हजार एम एच की बड़ी बैटरी मिल जाती है। चार्जर की बात करें तो इन बॉक्स आपको 33 वोल्ट का फास्ट चार्जर मिलता है। बॉक्स कंटेंट्स की बात करें तो बॉक्स में फोन के अलावा आपको कुछ ये बुकलेट्स मिल जाती हैं, एक टीपीयू केस, ट्रांसपेरेंट केस आपको दिया गया है, एक सिम ट्रे इजेक्टर पिन और ये 33 वोल्ट चार्जर के साथ आपको एक type A to type C cable मिल जाती है। और जैसा कि मैंने बताया ये डुअल सिम 5G सपोर्ट करता है, लेकिन अगर आप 4G भी इस फोन में यूज करते हैं तो 4G प्लस कैरियर एग्रीगेशन का सपोर्ट भी दिया गया है। अब कैमरास की बात करें दोस्तों तो रियर में आपको दो कैमरास मिलते हैं। प्राइमरी कैमरा 64 मेगापिक्सल का है, उसके साथ एक 2 मेगापिक्सल का कैमरा दिया है, तो एक ही कैमरा मान के चलिए, कोई अल्ट्रा वाइड या टेलीफोटो नहीं है, ना ही मैक्रो है। फ्रंट में अगर आप बात करें तो 16 मेगापिक्सल का कैमरा है। यहाँ पर मैं आपको इस फोन की कैमरा सैंपल्स दिखा रहा हूं दोस्तों। आप लोग मुझे नीचे कमेंट्स में बताइए कि आपको इस फोन के कैमरा सैंपल्स कैसे लग रहे हैं। मैं अपने ओपिनियंस की बात करूं तो मुझे इस फोन का जो रियर कैमरा है उसकी परफॉर्मेंस अच्छी लगी। अच्छी लाइटिंग में काफी अच्छे शूट्स ये कैप्चर कर लेता है। उसके अंदर एक स्पेशल फीचर आपको 2x जूम वाला मिलता है जो कि ऑलमोस्ट लॉसलेस जूम की तरह काम करता है। हालांकि ये कोई ऑप्टिकल जूम नहीं है, लेकिन इन सेंसर जूम का सपोर्ट आपको इस फोन में दिया गया है जो कि 16 मेगापिक्सल की फोटो आपको देगा। यहाँ पर आप 2x जूम वाले काफी सारे शूट्स भी देख सकते हैं, उसकी भी क्वालिटी मुझे यहाँ पर अच्छी लगी। लो लाइटिंग की अगर मैं बात करूँ तो रियर कैमरा के सैंपल्स आप यहाँ पर देख सकते हैं। लो लाइटिंग में फोटोज थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाती है और थोड़ी सी नॉइज ऐड हो जाती है, लेकिन अभी भी 64 मेगापिक्सल की फोटोज जो है मुझे अच्छी लगी है लो लाइटिंग में भी। फ्रंट कैमरा की अगर मैं बात करूं तो उसकी परफॉर्मेंस आप यहां पर देख सकते हैं। अच्छी लाइटिंग में अगेन 16 मेगापिक्सल का कैमरा भी ठीक ठाक काम कर देता है। इसकी भी पोर्ट्रेट फोटोज अच्छी हैं और पोर्ट्रेट मोड में भी फ्रंट कैमरा में एचडीआर मोड अच्छे से काम करता है। लो लाइटिंग की अगर आप बात करें तो यहाँ पर अगेन फ्रंट कैमरा के शॉट्स आप देख सकते हैं। अगेन लो लाइटिंग में फ्रंट कैमरा भी जो है वो थोड़ा सा एवरेज परफॉर्म करता है, थोड़ी बहुत सॉफ्ट फोटोज हो जाती हैं। कुछ कैमरा फीचर्स की अगर मैं बात करूं तो बता दूं कि मैक्सिमम रियर कैमरा से आप फुल एचडी वीडियोस ही कैप्चर कर सकते हैं। पोर्ट्रेट वीडियोस का ऑप्शन आपको नहीं दिया है। स्ट्रीट मोड, नाइट मोड जैसे मोड्स आप यूज कर सकते हैं और 64 मेगापिक्सल का हाई रेजोल्यूशन मोड आपको मिल जाएगा। और मोड में अगर आप चल जाएंगे तो यहाँ पर आपको डुअल व्यू वीडियो मोड भी मिल जाएगा, लेकिन स्टारी मोड वगैरह भी यहाँ पर आपको नहीं दिया गया है। और यूआई की बात करूं दोस्तों तो ये फोन भी out of the box Realme UI 4.0 Android 13 के ऊपर आता है, तो लेटेस्ट एंड्रॉइड आपको यहाँ पर मिल जाता है। हालांकि बता दूं कि इस फोन में जो Realme UI 4.0 है उसमें सारे फीचर्स आपको नहीं मिलते जो कि आपको Realme Narzo 60 Pro या फिर 11 Pro सीरीज में आपको मिल रहे थे। जैसे कि AOD अगर आप यूज करते हैं तो उसमें O इमोजीज का फीचर आपको इसमें नहीं मिलेगा, इसमें PC कनेक्ट का फीचर नहीं मिलता है। फिर भी काफी सारे फीचर्स मिल जाते हैं, जिसके AOD अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर काफी सारे कस्टमाइजेशन आपको मिल जाएंगे। इवन ये एज क्लॉक्स आपको दिए गए हैं, फिंगरप्रिंट एनिमेशन या एज लाइटिंग वगैरह भी आप यूज कर सकते हैं।
ऐप क्लोनर आप यूज कर सकते हैं अगर आप डुअल ऐप्स यूज करते हैं। उसी के साथ रियलमी लैब वाले फीचर्स यहाँ पर भी आपको दे रखे हैं, जिसके डुअल मोड ऑडियो का फीचर है या फिर हार्ट रेट मेजरमेंट अगर आप यूज करना चाहते हैं। अगेन मेडिकल रीजन से आप इस फीचर के ऊपर रिलाई मत कीजिए, लेकिन नॉर्मली आप इसको यूज कर सकते हैं। उसी के साथ फ्लोटिंग विंडोज का फीचर आपको मिल जाता है और एक फीचर जो काफी सारे लोगों को अच्छा लगता है, बैकग्राउंड स्ट्रीम का फीचर इसमें आपको मिल जाएगा। बाकी दोस्तों ब्लूटवेयर्स इस फोन में भी आपको सेम तरीके के मिल जाते हैं। यहाँ पर अगर आप देखेंगे मैंने एक फोटो कैप्चर किया था, जो भी सारे ब्लूटवेयर्स हैं इसमें आप देख सकते हैं। लेकिन अगेन अच्छी चीज ये है कि सबको आप डिसेबल कर सकते हैं। इवन जो हॉट ऐप्स, हॉट गेम्स वगैरह आपको ऑप्शंस मिलते हैं वो सब भी आप डिसेबल कर सकते हैं। हर तरीके की ऐड को आप डिसेबल कर सकते हैं आसानी से, तो वो एक अच्छी चीज है। उसके बाद जब क्लीन एक्सपीरियंस आपका हो जाता है, उसके बाद अगर मैं एक्सपीरियंस की बात करूं तो रियलमी यूआई अभी मुझे काफी स्टेबल लगता है और काफी अच्छा एक्सपीरियंस मेरा रहता है रियलमी के फोन्स के साथ। वैसे इस फोन का एग्जैक्ट प्राइसिंग अभी मुझे नहीं पता है, लेकिन मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि लगभग सोलह से अठारह हजार के करीब कहीं होना चाहिए। अगर ये सोलह हजार के करीब कहीं प्राइस होता है, उस प्राइस पे ये फोन काफी अच्छा होगा। बाकी दोस्तों अभी के लिए इस वीडियो में यही था। आप लोग मुझे नीचे कमेंट्स में बताइए अगर आप कुछ और जानना चाहते हैं इस फोन के बारे में, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा। अगर आप ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।